Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं एयरफोर्स AFCAT Exam 2022 चल रहा है, जैसा कि आप सभी को पता है। आज से आपके पेपर की स्टार्टिंग हो चुकी है, जिसका आज है 12 फरवरी 2022। सेकंड शिफ्ट का एनालिसिस हम देख लेते हैं। तो दोस्तों देख लेते हैं क्वेश्चंस किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं एग्जामिनेशन में, मैथ्स के किस टाइप के क्वेश्चंस आज के पेपर में आपसे पूछे गए हैं। तो स्टूडेंट्स के द्वारा भेजे गए क्वेश्चन है। अगर आपको भी कोई क्वेश्चन याद है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम उन्हें भी डिस्कस कर लेंगे। तो दोस्तों आप सभी को बता दें, अगर आप एयरफोर्स की तैयारी कर रहे हैं, एयरफोर्स में सेलेक्ट होना चाहते हैं, खासतौर पर सीरियस कैंडिडेट हैं, फॉर्म डालकर नहीं भूले और इस बार सिलेक्शन लेना ही है, तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आंख बंद करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत बड़ा बेनिफिट होने वाला है। पीडीएफ वगैरह यहाँ पर आपको समय समय पर टॉपिक वाइज क्लासेस की मिलती रहेंगी। क्लियर है? तो 12 फरवरी 2022 सेकंड शिफ्ट मैथ्स के क्वेश्चंस को देख लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सो गाइस आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन है, पहला सवाल है, वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करें जिसे 24, 60 और 84 से पूर्णतः विभाजित हो जाती है। तो सीधा सीधा सवाल आपसे पूछा गया है, वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे 24, 60 या 84 से भाग दिया जाता है तो वह पूर्णतः विभाजित हो जाती है। यानी कि आपको क्या निकालना है, इनका एलसीएम निकालना है। तो 24, 60 और 84, आप लोग इनका एलसीएम निकालेंगे तो क्या करेंगे, 2 का डिवाइड लगा देंगे। वैसे इसमें देखा जाए तो डायरेक्टली 4 का डिवाइड लगा दीजिए, चार छक्के चौबीस, पंद्रह चौके साठ, चार दूनी आठ, चार एकन चार। यहाँ से अगर आप भाग लगाओगे तो दो बार जाएगा, फिर 3 का जाएगा, फिर 5 का जाएगा और फिर 7 का जाएगा। तो ओवरऑल बात करें तो कितना आएगा, चार दूनी आठ तो ये हो गया आपका, और पाँच तीन पंद्रह ये हो गया आपका, और गुणे में 7 ये बचा। तो कुल मिलाकर मल्टीप्लाई करें तो कितना होगा, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, तो एक सौ बीस का गुणा कर देंगे दोस्तों हम किससे, 7 से। जीरो बारह सात चौरासी, कितना हो जाएगा चौरासी, आठ सौ चालीस हो गया दोस्तों, कितना हो गया आठ सौ चालीस। तो वह पूर्णतः विभाजित होने वाली बड़ी से बड़ी संख्या क्या होगी, 840 हो जाएगी। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, ये आपका प्रॉफिट एंड लॉस से क्वेश्चन पूछा गया है। 12 वस्तुओं का क्रय मूल्य 16 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो उसका लाभ या हानि बताइए। देखिए सबसे पहली बात तो है प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ, दूसरा है परसेंटेज में आपको बताना है। तो पूछा बोला गया है 12 वस्तुओं का क्रय मूल्य, यानी कि 12 का क्रय मूल्य का मतलब कॉस्ट प्राइस, 16 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के, 16 वस्तुओं के विक्रय, विक्रय मूल्य का मतलब सेलिंग प्राइस के बराबर है, तो यानी कि बराबर कर देंगे। 4 से कैंसिल आउट करेंगे, चार तीय बारह और 4 से करेंगे चार चौके सोलह। कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का जो रेशियो आएगा वो कितना आएगा, कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो आएगा फोर रेशियो थ्री। यहाँ से कहने का मतलब अगर कोई वस्तु कॉस्ट प्राइस इतना है तो ये सेलिंग प्राइस का रेशियो है। कोई वस्तु चार रुपये की थी, अब उसकी कीमत कितनी रह गई, तीन रुपये रह गई, यानी कि घट कितनी गई, एक घट गई। पहले वस्तु कितने थी, चार की थी, अब वस्तु कितनी घट गई, एक घट गई। हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर देंगे परसेंट निकालने के लिए, चार से कैंसिल आउट करेंगे पच्चीस बार, तो आपका क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों वन, इसको थोड़ा सा नीचे कर लेते हैं, वन टू थ्री और हंड्रेड तक का सम कितना होगा। देखिए अगर आप यहाँ पर ट्रिक वगैरह यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। वैसे इसको अगर देखें तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन बन रहा है, यानी कि एपी बन रही है, जिसका फर्स्ट टर्म क्या दे रखा है, एक दे रखा है, लास्ट टर्म कितना दे रखा है, एल कितना दे रखा है, हंड्रेड दे रखा है। अगर नंबर ऑफ टर्म्स की बात करें तो कुल मिलाकर नंबर ऑफ टर्म्स आपके हंड्रेड ही होंगे, क्योंकि एक से सौ तक का सम पूछा है। तो इसका फॉर्मूला होता है दोस्तों एस एन बराबर N by two A plus L, अगर आप लोगों ने पढ़ा है तो। एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी दोस्तों, हंड्रेड हो जाएगी अपॉन टू, क्लियर। और ए की वैल्यू एक प्लस एल की वैल्यू सौ। अब इसे कैंसिल आउट करेंगे तो पचास बार कैंसिल आउट होगा, तो कितना हो जाएगा ये पचास गुणे एक सौ एक, पचास गुणे एक सौ एक। अब पचास का गुणा एक सौ एक से करते हैं तो एक सौ एक से गुणा करते हैं किसका, पचास का, तो ये बनेगा आपका ट्रिपल जीरो, गुणे में कितना बनेगा पाँच जीरो पाँच। टोटल मिला के देखेंगे तो ये बनेगा आपका पाँच हज़ार पचास। कोई ऑप्शन है या नहीं, तो ऑप्शन नंबर अगर हम बी की बात करें तो बी ऑप्शन इस सवाल का क्या हो जाएगा दोस्तों, सही जवाब हो जाएगा, यानी कि पाँच हज़ार पचास इस सवाल का सही जवाब होगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। चलिए फ्रेंड्स एक यहाँ पर कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन है, क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं। क्वेश्चन है साथियों three point five multiply by three point five plus two into six point five multiply by three point five plus six point five multiply by six point five. तो अगर आपने अगर फॉर्मूला कहीं पढ़ा है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो ये होता है दोस्तों A square plus two A B plus B square, ये आपका फॉर्मूला होता है। यानी कि अगर हम बात करें थ्री पॉइंट फाइव का स्क्वायर बोल सकते हैं ना इसको, थ्री पॉइंट फाइव का square plus two into six point five multiply by three point five plus six point five को क्या बोल सकते हैं, सिक्स पॉइंट फाइव का यहाँ स्क्वायर बोल सकते हैं। तो A square plus B square plus two A B, यही तो बना ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो ए कितना है थ्री पॉइंट फाइव प्लस बी कितना है सिक्स पॉइंट फाइव का whole square. Total मिलाकर बात करें तो 3.5 6.5 आपका 10 होगा, 10 का स्क्वायर कितना हो जाएगा दोस्तों, 100 हो जाएगा। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा 100। क्लियर है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीनी के मूल्य में 20% की वृद्धि हो जाती है तो उसके खपत खपत में प्रतिशत की कमी की जाए, कितने प्रतिशत की कमी की जाए कि खर्च में कोई परिवर्तन ना हो। तो मान लीजिए चीनी का मूल्य जो है वो 100 रुपया है, क्लियर है। 20% की आपने वृद्धि कर दी तो 120 रुपया हो जाती है, क्लियर। तो उसके खपत में कितने प्रतिशत की कमी हो जाएगी, कमी की जाए कि खर्च पर कोई प्रभाव ना पड़े। तो भाई कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई थी, 20 की। अगर आप यहाँ से इसको घटा के 100 पे लेना चाहें तो 20 की कमी करना चाहेंगे, किस में कमी करना चाहेंगे, 120 में ही तो कमी करना चाहेंगे, इंटू हंड्रेड परसेंट, क्लियर। और इसको काटेंगे तो 20 पंजे 20 छिक्के 100, दो से काटेंगे तो 3 बार होगा, दो से काटेंगे तो 50 बार होगा, यानी कि पचास बटा तीन कितना हो जाएगा, सोलह सही दो बटा तीन परसेंट, कितना हो जाएगा, sixteen mixed two by three percent आपका सही जवाब हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रेशियो एंड प्रोपोर्शन का सवाल है। तीस हज़ार रुपये को ए बी सी में three is to five is to seven के रेशियो में अनुपात में बांटा गया तो सी की रकम क्या होगी। बात करें दोस्तों ए बी सी की, तो ए बी और सी की, तो ए बी सी का जो रेशियो है वो कितना है, थ्री एक्स, फाइव एक्स और सेवन एक्स, आप ऐसे मान लीजिए। अब तीस हज़ार रुपये को बांटा इन तीनों लोगों में, क्लियर। तो तीनों को अगर हम ऐड कर दें तो कितना बन जाएगा, सात पाँच बारह और तीन पंद्रह एक्स, इतने ही तो रुपये थे, बराबर कितने था, तीस हज़ार, क्लियर। पंद्रह से कैंसिल करेंगे दो बार, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, दो हज़ार। आपसे पूछा क्या गया है, आपसे पूछा गया सी की रकम क्या होगी, तो सी की रकम कितनी है, सात, तो सात गुणा दो हज़ार करेंगे, सात गुणे दो हज़ार, तो सात दूनी चौदह हज़ार रुपये, कितना हो जाएगा दोस्तों, चौदह हज़ार रुपये इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, यदि दो धनात्मक संख्याओं का योग 25 है, मान लीजिए कि एक एक्स है दूसरी वाई है, दोनों का योग कितना है 25, उनका गुणनफल 144 है, यानी कि एक्स गुणा वाई कितना है 144, क्लियर। उन दोनों संख्याओं का अंतर क्या होगा, तो सीधा सीधा आप यहाँ पर देख सकते हैं एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर। आपको अगर याद है तो याद कर लीजिएगा, नहीं है तो कर लीजिएगा। तो क्या हो जाएगा, इसका होल स्क्वायर होता है एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर माइनस का four A B minus four X Y हो जाएगा, क्लियर। तो एक्स माइनस वाई का स्क्वायर ही तो है, क्या है, एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर, तो एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी है पच्चीस, तो पच्चीस का स्क्वायर Minus four into X Y, X Y की वैल्यू कितनी है एक सौ चवालीस। गुणा करेंगे ये पच्चीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा छः सौ पच्चीस माइनस चार चौके सोलह, चार चौके सोलह और एक सत्रह, चार एक चार और एक पाँच, पाँच सौ छिहत्तर। छः सौ पच्चीस में से पाँच सौ छिहत्तर को माइनस कर दीजिए तो आपका ये बन के आएगा एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर बराबर छः सौ पच्चीस माइनस पाँच सौ पच्चीस ही था, पाँच सौ छिहत्तर, पाँच सौ छिहत्तर था, माफ़ कीजिएगा। क्लियर। तो इसको माइनस करेंगे तो पंद्रह में से छः गया तो नौ, यहाँ बचेगा आपका ग्यारह, ग्यारह में सात गए तो चार। अगर यहाँ से स्क्वायर को हटाएंगे तो यहाँ स्क्वायर रूट लगाएंगे और उनचास कितने का स्क्वायर होता है, सात का स्क्वायर होता है। तो इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा, सात इस सवाल का सही जवाब होगा। किस ऑप्शन में होगा, तो ऑप्शन नंबर सी में आपका बिल्कुल सही जवाब दे रखा है। तो उम्मीद है आपको दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो बस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना यार बिल्कुल मत भूलिएगा, और इस वीडियो को जितना बन सके उतना शेयर कर दीजिएगा। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन याद है या लगता है कि ये वाला क्वेश्चन नहीं आया था तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम उस बात को भी डिस्कस कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत जाना, चैनल को सब्सक्राइब किए ज़रूर करना। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं next. Thank you for watching this video.